सभी विद्वान साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों मैं Satish Purohit technical and educational support channel में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र यानी TAF जो है वो आप भरना पूरा सीख जाएंगे। यदि आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप उस मोबाइल से स्वयं का जो है TAF form जो है वो भर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी बताऊंगा कि किस प्रकार आपको TAF भरना है। उससे पहले मैं बता दूं, जो भी अध्यापक यानी कक्षा 1 से 8 तक पढ़ाने वाले हैं, चाहे वो प्रारंभिक शिक्षा के हो या माध्यमिक शिक्षा हो, सभी को TAF भरना है। इसके अलावा प्रारंभिक शिक्षा में जो मिडिल के HM हैं उनको भी TAF दोस्तों भरना है। इसके अलावा एक बात और बता दूं, लेवल 1 और लेवल 2 के जो भी शिक्षक है उन सभी को TAF भरना जो है वो जरूरी है। और दोस्तों जिनकी ज्वाइनिंग 1 जुलाई 2019 के बाद की है उनको TAF नहीं भरना है। और ये जो है 17, 18, 19 के लिए भरा जा रहा है। यदि किसी साथी ने भूलवश 19, 20 की डेट डाल दी है तो वापस जो है अंतिम तिथि से पहले जो है इसमें संशोधन करना है। इसके अलावा सब्जेक्ट मैपिंग में भी आपको बता दूं, जो सब्जेक्ट मैपिंग जो है उसमें भी आप जो विद्यालय में पढ़ा रहे हैं उन्हीं सब्जेक्ट को अंकित करना है, न कि उन सब्जेक्टों को जिनसे आपकी ज्वाइनिंग है। तो दोस्तों सबसे पहले किसी ब्राउज़र पर चलते हैं। तो दोस्तों मैं अपने ब्राउज़र गूगल पे आ गया हूँ। यहाँ गूगल पे मैं सर्च करता हूँ शाला दर्पण। आपको यहाँ शाला दर्पण जो है उसको सर्च करना है। जब आप शाला दर्पण सर्च करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा और इस पेज में आप देख पा रहे हो हिंदी में लिखा है शाला दर्पण स्टाफ। तो स्टाफ विंडो जो है उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जो है लिखा हुआ आपके सामने आया, इस प्रकार हमने क्लिक कर दिया। तो दोस्तों आपके सामने इस प्रकार का पेज जो है वो आ जाएगा। दोस्तों अब हमें जब TAF form जो भरना है यानी शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र भरना है तो उसको भरने के लिए स्टाफ लॉगिन आप ऊपर देख पा रहे हो, एक होम लिखा है लाल अक्षर में और एक स्टाफ लॉगिन है। तो आपको स्टाफ लॉगिन पर क्लिक करना होता है। लेकिन स्टाफ लॉगिन पर जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ID और पासवर्ड की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसलिए दोस्तों आप देख पा रहे हो इस प्रकार का पेज जो आपके सामने सीधा ऑटोमेटिक जो खुला हुआ है। यदि ये जो पेज नीचे नहीं खुला हुआ है तो आपको यहाँ से आप देख पा रहे हो आप रजिस्टर फॉर स्टाफ लॉगिन उस पर क्लिक कर देना है। तो मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूं। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो नीचे पेज आप देख पा रहे हो इस प्रकार का पेज खुल जाएगा, यानी first time registration for staff login इस प्रकार आएगा। यानी जब आप पहली बार लॉगिन करो तो ये पेज आता है और एक ही बार लॉगिन करना आपको इस पर जब लॉगिन करोगे आपको तो आपको ID और पासवर्ड जो है वो OTP के रूप में आपके मोबाइल पर आ जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों स्टाफ एम्प्लॉय ID आपको यहाँ भरनी है। तो मैं अपनी ID जो है इसके अंदर लगा देता हूँ। दोस्तों मैंने अपनी ID जो है इसके अंदर फिलअप कर दी है। ID भरने के बाद आप देख पा रहे हो staff name as per Shala Darpan record, आपका जो नाम शाला दर्पण रिकॉर्ड में जो अंकित है वही नाम आपको यहाँ भरना है। तो दोस्तों मैं अपना नाम वो जो शाला दर्पण पर अंकित है वो मैं अपना नाम भी भर देता हूँ। इसके बाद स्टाफ डेट ऑफ बर्थ, तो दोस्तों इसके अंदर DOB भरनी है तो मैं इसमें अपनी DOB जो भर देता हूँ। इसके लिए सबसे पहले जो मुझे अपनी जो ईयर है, बर्थ ईयर है, उस पर जाना पड़ेगा।
तो मैं उस पर चला गया, क्लिक कर दिया है मैंने। जाने के बाद यहाँ मंथ जो है वो चेंज करना पड़ेगा। मेरा बर्थ जो जुलाई में आता है डॉक्यूमेंटली, तो मैंने वहाँ कर दिया है। उसके बाद डेट जो है वो 10 जुलाई आती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो स्टाफ डेट ऑफ बर्थ मैंने भर दी है। उसके बाद mobile number given on Shala Darpan portal, Shala Darpan portal पर जो आपने अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दे रखे हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ भरने हैं। तो दोस्तों मैंने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी यहाँ लगा दिए। इसके बाद आप जो नीचे कैप्चा देख पा रहे हो वो कैप्चा इसके अंदर भरना है। दोस्तों जैसे इसके अंदर लिखा हुआ है दोस्तों, जैसे इसके अंदर लिखा हुआ वैसा का वैसा ही आपको भरना है। जैसे कैपिटल में लिखा हुआ है कोई अक्षर तो कैपिटल में भरना है, इसके अलावा स्मॉल लेटर में लिखा हुआ है तो स्मॉल लेटर में भरना है। दोस्तों मैंने कैप्चा लगा दिया है। कैप्चा लगाने के बाद आपके सामने मैं सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद आप देख पा रहे हो दोस्तों ये जो है मेरी डिटेल नीचे आ गई दोस्तों यहाँ के अंदर, यानी पूरी डिटेल जो आ गई। ये डिटेल जो है आपको पेज ऐसे करके आप देख पा रहे हो, पूरा पेज इधर से उधर आप देख लो आप, या इसके अलावा आप पूरा देखना चाहो तो आप जो है मोबाइल के यहाँ जो आप 3 लाइन्स आप डॉट्स देख पा रहे हो, इससे आपका जो पेज है वो आप सेट कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ से पेज जो है वो सेट करके दिखा देता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे डेस्कटॉप साइट नाम आएगा, डिब्बा आएगा, बॉक्स, इस बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद आप देख पा रहे हो जो है इस प्रकार का पेज आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों आप जो है पेज को रोटेट करके आप पूरा बड़ा देख सकते हो। मैंने थोड़ा छोटा कर रखा है, आप जैसे रोटेट करोगे तो आपके सामने फुल पेज आ जाएगा, यानी यहाँ आपकी जो है डिटेल यहाँ आ जाएगी। यदि आपकी ये डिटेल सही है तो आपको यहाँ आगे जो कन्फर्म है उस पर क्लिक करना है। इसके अलावा डिटेल सही नहीं है तो आपको रीसेट जो उस पर करना है। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, आपके पास सीधा ये नहीं खुलेगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको लॉगिन कर लिया है, आईडी पासवर्ड आ गए हैं इसलिए मेरे सामने आ रहा है। यहाँ जब आप OTP आएगी आपके मोबाइल नंबर पर, वो OTP जो है आपको इसके अंदर डालनी है। एक कॉलम आएगा OTP का, उस पर डालनी, उसको डालने के बाद आपके मोबाइल पर जो है रजिस्टर्ड मोबाइल पर है आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे। दोस्तों वो आईडी और पासवर्ड जो है आपको यहाँ ऊपर आप जब देख पा रहे हो, आप जो स्टाफ लॉगिन है उसके अंदर यहाँ आपको आईडी और पासवर्ड डालने हैं। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ ओपन करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप इस प्रकार यहाँ आईडी और पासवर्ड डाल के जो है आप इसको लॉगिन कर सकते हो। दोस्तों आगे जो TAF जो पूरा भरने की प्रोसेस में आपको जो भाग 2, ये भाग 1 है आपने ऊपर देखा स्क्रीन पे, दूसरा भाग जो आएगा उसमें पूरी प्रोसेस आ जाएगी जो कल तक मैं आपके लिए दोस्तों तैयार कर दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इस प्रकार के वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आगामी वीडियो जो है आपके पास नोटिफिकेशन द्वारा आ जाए और आप जो अपना TAF form जो है वो आप मोबाइल से जो है आराम से सबमिट कर सको। दोस्तों तो जय हिंद, जय भारत।